हेलो दोस्तों आपको यहां पर भारत की 7 सबसे फास्ट ट्रेन, 7 फास्टस ट्रेन इन इंडिया के बारे में बताया जा रहा है और वह कहां से कहां तक चलती है और उनकी स्पीड क्या है उनकी भी जानकारी नीचे दी जा रही है जिनको आप यहां से देख सकते हैं और अगर आपको यहां से इन स्टेशनों के बीच यात्रा करनी है तो आप इन हाई स्पीड रेल इन इंडिया ट्रेनों से यात्रा कर सकते हैं तो चलिए जानते हैं भारत की सबसे तेज ट्रेन कौन सी है आपने गरीब रत का नाम तो कई बार सुना होगा लेकिन आपको यह नहीं पता की यह गरीब रत कहां से कहां तक चलती है तो हम आपको बता दे की यह गरीब रत एक्सप्रेस बांद्रा गरीब रत के नाम से जानी जाती है जो बांद्रा से लेकर हजरत निजामुद्दीन क के मध्य चलती है इस ट्रेन की स्पीग 130 किलोमीटर प्रती घंटा है भविश्य में आप इस गरीब रद ट्रेन की भी सवारी कर सकते हैं यह नाम से केवल गरीब है बाकी सेवाएं यह आपको अच्छी प्रदान करती है 6. अगले ट्रेनों की सूची में हमने मुंबई LTTH निजामुदीन AC सुपरफास्ट एक्सप्रेस ट्रेन को शामिल किया है 22,109, 130 किलोमीटर पर आउर की स्पीड से दौरती है इस ट्रेन में यात्रियों को अच्छी सुविधाएं देखने को मिलते हैं यह ट्रेन हावरा जंक् अगली भारत की हाई स्पीड ट्रेनों की सूची में हमने राजधानी एक्सप्रेस को रखा है यह तेजस राजधानी एक्सप्रेस 140 प्रती घंटा की स्पीड से दौरती है अगर हम इस ट्रेन की बात करें तो यह मुंबई Central से लेकर नई दिल्ली के बीच चलती है अगर अगली ट्रेन हमने यहां पर भौपाल शताबदी एक्सप्रेस हिंडी है जिसकी स्पीड 150 किलोमीटर प्रती घंटा है और यह स्पीड सबसे तेज पहले के समय में मानी जाती थी और पहले शताबदी एक्सप्रेस ट्रेन को सबसे तेज माना जाता था लेकिन अब इस से भी सुपर फास्ट ट्रेन आ गई है लेकिन आज एक भी एक्सप्रेस की बात करें तो यह ट्रेन हभीबगन से लेकर भौपाल तक जाती है इस ट्रेन का ट्रेन नंबर 12,002 है इसमें दूरी के हिसाब से किराया है और 550 रुप्ये से किराय की शुरुआत होती है 2. गतिमान एक्सप्रेस दूसरे नंबर पर हमने यहाँ पर गतिमान एक्सप्रेस ट्रेन को रखा है और इस ट्रेन की स्पीड 160 किलोमीटर प्रती घंटा है इस ट्रेन का ट्रेन नंबर 12,049-12,050 है और यह ट्रेन दिल्ली से लेकर जहांसी के बीच चलती है अगर आपको और चॉकलेट दे कर स्वागत किया जाता है 1. वंदे भारत एक्सप्रेस फास्टेस ट्रेन इन इंडिया और यह ट्रेन दिल्ली से श्री माता वैशनो देवी कटरा तक जाती है अगर आप भी कभी माता के भवन जाए तो आप इस हाई स्पीड ट्रेन का आनंद उठा सकते हैं यह आपको नई दिल्ली से लेकर और माता वैशनो देवी कटरा तक पहुंचने में मातर 8 घंटे का समय ल प्ट